आपकी स्क्रीन पे मेटल्स लेके आना चाहेंगे क्योंकि यहाँ पर भी जोरदार तेजी बरकरार है। चाइना का जिस तरह का अपग्रेड है, मैन्युफैक्चरिंग डेटा बेहतर आया है, ना सिर्फ चाइना से बल्कि यूएस और जर्मनी से उसका सीधा फायदा है। और जो जॉब्स डेटा और साथ ही साथ मैन्युफैक्चरिंग और इन्फ्लेशन डेटा हमने यूएस से आता हुआ देखा, वो थोड़ा सा मिक्स्ड रहा और उसका भी बाजार ने सपोर्ट लेना ही देखा है। आप देख सकते हैं मेटल्स आपकी स्क्रीन पे, कॉपर जहां कारोबार कर रहा है वो 15 महीने का हाई है, zinc 12 महीने के हाइज पर है और एल्यूमिनियम 14 महीने के हाइज पर है। और आज का एक और दिन जहां पर हमने बढ़त आते हुए देखी है, तो करीबन 1 से 2 परसेंट की तेजी आपकी स्क्रीन पर। रवि, क्या करना चाहिए?
जब से metal में पर्टिकुलर सुपर साइकिल स्टार्ट हुआ है एंड यहाँ पे थोड़ी सस्टेनेबिलिटी भी है, लगातार दो तीन साल का कंसोलिडेशन के बाद वहां पे अच्छी एक रिकवरी है। चाइना लगातार लेकर था, उसके डेटा अच्छा है और अभी भी उम्मीद है कि जो नेक्स्ट जीडीपी तक के जो डेटा है जो अगले सप्ताह आने हैं वहां पे आपको अच्छी रिकवरी आती हुई दिख सकते हैं। तो मुझे लग रहा है कि ये जो रैली वो कंटिन्यू रहेगी। हालांकि फोकस कॉपर एंड एल्यूमिनियम पे है। एल्यूमिनियम में एलएम इन्वेंट्री श्रिंक हो रही थी, कॉपर में प्रोडक्शन कट के न्यूज है। तो आई थिंक ये दो कमोडिटीज में अभी ये लेवल पे ध्यान रखें। स्पेसिफिक लेवल की बात करें 822 के करीब एक बार कॉपर के करंट फ्यूचर में बाय करें, स्टॉप लॉस लगा सकते हैं 817 एंड टारगेट रहेगा 832 तक के टारगेट आपको एक ट्रेडिंग सेशन से दो ट्रेडिंग सेशन में आते दिख सकते हैं। वहीं एल्यूमिनियम में करंट लेवल पे बाय करें 226 के करीब, स्टॉप लॉस लगा सकते हैं 224.20 और वहां पे 230 तक के लेवल की उम्मीद करनी चाहिए। यहाँ पे शॉर्ट टर्म में थोड़ा अंडर परफॉर्मेंस दिखा है, मुझे लग रहा है कि अभी नेक्स्ट रिकवरी एल्यूमिनियम में आ सकती है।
ओके, तो एल्यूमिनियम अब अगला metal यहाँ पर हो सकता है जहां पर तेजी हो। आ, साथ ही आ, रवि, जो सर्कुलर नोटिफिकेशन हमने एनसीडीएक्स की तरफ से आता हुआ देखा जहां पर ऑप्शन ऑन गुड्स यहां पर अब बंद कर दिया जाएगा, कुछ इंपैक्ट बनता हुआ देखते हैं उसका बाजार में आप?
मेजरली uh, क्योंकि वहां पे इतना ज्यादा वॉल्यूम है नहीं एंड पर्टिकुलर ऑप्शंस का अगर अदरवाइज अगर वॉल्यूम होता तो डेफिनेटली इसका इम्पैक्ट आता, बट यस आई थिंक कि ये वहां पे कोई वॉल्यूम है नहीं तो इसका कुछ इम्पैक्ट नहीं आएगा। uh, जो साइकिल है वो ग्लोबल मार्केट को ज्यादा फोकस्ड है, डोमेस्टिक न्यूज से शायद मीन्स के अगर ये एमसीएक्स का होता या अगर ये पोजीशन में ज्यादा ओपन इंटरेस्ट होता तो डेफिनेटली इसका इम्पैक्ट आता। मुझे लग रहा है कि मार्केट के लिए ये जो न्यूज है वो न्यूट्रल है। अगर ये न्यूज एमसीएक्स से आती या उसमें कुछ ऐसा चेंजेस होता तो मेरे हिसाब से वहां पे इम्पैक्ट आना चाहिए।
ओके, तो एज ऑफ नाउ जो एनसीडीएक्स की तरफ से सर्कुलर आया है कि ऑप्शंस ऑन गुड्स नहीं कारोबार किया जाएगा, नए नए यहाँ पर लॉन्चेस नहीं होंगे, कोई बहुत बड़ा फर्क उसमें से आने वाला नहीं है क्योंकि हमने वॉल्यूम्स यहाँ पर इन एनी केस कमजोर आते हुए देखी। लेकिन एग्री कमोडिटीज में अब यहाँ पर क्या व्यू है रवि, क्योंकि आ, मुनाफा वसूली यहाँ पर मसालों में है, कैस्टर में कोई बहुत तेजी नहीं है और जब से वो नॉर्मल मानसून की बात आई है इवन गुआर में कुछ प्रेशर ही देखने को मिला।
जरूर से मीन्स के अभी आईएमडी के रिपोर्ट की वेट कर रहे हैं। स्काईमेट के ओर से जो रिपोर्ट आया उसमें normal timely as well as La Nina ने लानिना में ट्रांजिशन होने वाले मानसून की बात हुई है। तो मुझे लग रहा है कि जो भी खरीफ क्रॉप है इसमें थोड़ा प्रेशर बना है। आई थिंक फंडामेंटल वाइज देखें तो ये न्यूज थोड़े बहुत डिस्काउंट हो चुके हैं। आईएमडी के रिपोर्ट जैसे आएँगे मुझे लग रहा है कि ये मीन्स के जो मंदी है या जो थोड़ी वीकनेस है वो थमेगी, क्योंकि वहाँ पे जो सेंटिमेंटल इंडस्ट्री के साथ या चाइना के साथ जुड़े हैं वो कमोडिटी में आप थोड़ा बाइंग कर सकते हैं। गुआर थोड़ा क्रूड का सेंटिमेंट वहाँ पे पॉजिटिव है। शॉर्ट टर्म में थोड़ी वोलेटिलिटी रहेगी, हालाँकि इमीडिएटली 5250 के करीब आप गुआर सीड के करंट फ्यूचर में बाय कर सकते हैं। स्टॉप लॉस आप लगाए डाउन साइड वो होगा 5170 और टारगेट रहेगा 5350। मुझे लग रहा है कि शॉर्ट टर्म में थोड़ा गुआर अच्छा लग रहा है और कैस्टर के फंडामेंटल धीरे धीरे इंप्रूव हो रहे हैं। आई थिंक बीस तारीख के एक्सपायरी के बाद एक अच्छी रिकवरी के लिए कैस्टर ड्यू है। अराइवल्स कम हुई है जो इन बिटवीन काफी बढ़ी थी, वहाँ पे ध्यान रखें। कैस्टर के करंट मार्केट प्राइस फाइव फाइव जीरो के करीब नेक्स्ट कॉन्ट्रैक्ट चल रहा है। आई थिंक वहाँ पे बाय करना चाहिए। स्टॉप लॉस लगा सकते हैं आप five seven two zero and target जिसका रहेगा सिक्स थाउजेंड। तो शॉर्ट टर्म में मुझे लग रहा है कि कैस्टर में एक अच्छी रिकवरी ड्यू है। चाइना का फंडामेंटल भी जुड़ा है और काफी टाइम के बाद देखें तो कैस्टर ऑयल के प्राइसेस बारह सौ के ऊपर लगातार सस्टेन कर रहे हैं। तो जैसे बारह सौ बीस तीस का लेवल ब्रेक होगा आई थिंक एक अच्छी recovery castor seed and castor oil दोनों में रिज्यूम हो सकती है।
ऑलराइट, तो कैस्टर में यहाँ पर बाइंग करने की एक्सपेक्टेशन है और गुआर में भी खरीदारी की राय यहाँ पर रवि की तरफ से आती हुई। बहुत शुक्रिया रवि साथ जोड़ने के लिए, तमाम स्ट्रैटेजीज के लिए भी।